नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online board में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसमें आप सभी को प्रॉब्लम आती होगी, वो टॉपिक है maths. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि maths को आपको कैसे अटेम्प्ट करना है, कैसे पढ़ना है, कैसे प्रैक्टिस करनी है, कौन सी बुक से आपको पढ़ना है। आज हम वीडियो में इन सभी टॉपिक्स पर अच्छे से और डिटेल में बात करेंगे। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप सभी को समय समय पर मिलती रहे। maths को शुरू करने से पहले बात आती है बुक की कि कौन सी बुक से हमें पढ़ना चाहिए। दोस्तों maths में सबसे ज़्यादा जरूरी होता है कंसेप्ट। आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, तो बुक आपको वही लेनी है जो कंसेप्चुअल हो, जो बिल्कुल इनिशियल लेवल से शुरू करने के लिए बेस्ट हो। तो मेरे हिसाब से Rs Aggarwal की बुक सबसे बेस्ट है। अगर आप बिगनर हो तो आपके लिए ये बुक सबसे बेस्ट है, आपको इस बुक को जरूर पढ़ना चाहिए। आपको इस बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से ऑनलाइन परचेज कर सकते हो, घर बैठे ही बुक को मंगा सकते हो। अब बात आती है maths को कैसे पढ़ना है। तो सबसे पहले जब आप maths पढ़ना शुरू करो तो उस चैप्टर से शुरू करना है जो आपके लिए सबसे ज़्यादा ईजी हो। जैसे मान लो आपने एवरेज को चुना तो आपके पास जो भी बुक है उसमें चैप्टर शुरू होने से पहले उससे रिलेटेड फॉर्मूले दिए होते हैं। आपको क्या करना है, आपको उन सब फॉर्मूला और ट्रिक्स को नोट करते हुए चलना है। यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए क्योंकि नोट्स भी लोग दो तरह के समझते हैं। मान लो आपने प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर शुरू किया तो आप उसको नोट्स कहते हो जो एक नंबर से लेके सौ नंबर क्वेश्चन तक आपने लाइन से सॉल्व किए होते हैं। अगर आप इसको नोट्स बोलते हो तो आप गलत हो। maths में ऐसे कोई रिवाइज नहीं करता है कि एक से सौ क्वेश्चन तक आपने कैसे सॉल्व किए हैं तो उसको पलट कर देख रहे हो, ये बेवकूफ़ी है, टाइम वेस्ट है। तो आपको ऐसे नोट्स नहीं बनाने हैं। आपको दोस्तों क्या करना है, हर चैप्टर के फॉर्मूला और ट्रिक को नोट करते हुए चलना है, वही आपके नोट्स कहलाएंगे और उनको ही आपको एग्जाम के टाइम पे रिवाइज करना है। दोस्तों आपको maths की तैयारी के लिए किसी भी ट्यूशन या कोचिंग की जरूरत नहीं है, क्योंकि कहीं भी आप किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाते हो तो वो लोग क्या करते हैं, वहाँ के टीचर की जिम्मेदारी होती है कि maths की कोई भी एक स्पेसिफिक बुक को कंप्लीट कराना। यहाँ एक बात पे आपको ध्यान देना है, उनको वो बुक कंप्लीट करानी है, आपको नहीं करनी है। इसके लिए वो लोग क्या करते हैं, बोर्ड पे लिख देते हैं profit and loss question number one solve कर दिया और आप लोग पीछे बैठ के उसको कॉपी पेस्ट करते रहते हो। और जिस दिन प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन हुआ उस दिन आप सोचोगे कि बस प्रॉफिट एंड लॉस मेरा कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों आपका प्रॉफिट एंड लॉस कंप्लीट नहीं हुआ है, वो उस टीचर का कंप्लीट हुआ है, उसकी जिम्मेदारी खत्म हुई है, आपका काम अभी भी बाकी है। इनफैक्ट अभी तक आपका काम शुरू ही नहीं हुआ। तो इस तरीके से आपको maths की पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं करनी है। नोट्स आपको ऐसे नहीं बनाने हैं। आपको नोट्स कैसे बनाने हैं, जो भी उस चैप्टर से रिलेटेड फॉर्मूले हैं, ट्रिक है, उसको आपको एक जगह पर नोट करते हुए चलना है। तो इस तरीके से आपके पास पूरे maths का फॉर्मूला और ट्रिक एक जगह पर लिखा होना चाहिए। इससे क्या होगा, जब भी आपका कोई भी एग्जाम होगा तो एग्जाम से एक दिन पहले बस पेज पलटो और आपका पूरा maths रिवाइज हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले स्टेप की तरफ। अब आपको आगे क्या करना है, आपको ट्रिक की तरफ पहले ही नहीं भागना, पहले आपको अपने कंसेप्ट क्लियर करने हैं। maths एक ऐसा सब्जेक्ट है जो प्रैक्टिस मांगता है। आप सबने सुना होगा प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट, और वो सबसे ज़्यादा रिलायबल maths के साथ ही है। बहुत से लोग बोलते हैं बिना पेन और पेपर के maths सॉल्व करने की कोशिश करनी चाहिए। दोस्तों ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको माइंड में बस इतना ही काम करना है, जब आपके सामने maths का क्वेश्चन हो तो आप अपने दिमाग को ऐसे ट्रेंड करो कि आपके सारे फॉर्मूला और सारे ट्रिक आपको याद आ जाए। उसके बाद आपकी आंखें वहाँ वहाँ जाकर रुके कि ये दिया है, ये दिया है। उसके बाद आपका दिमाग ये रिमाइंड कर पाए कि अच्छा इसमें ये वाला फॉर्मूला लगेगा क्योंकि इसमें ये ये चीज़ें दी हुई हैं। तो इस तरीके से आपको maths की तैयारी करनी है। तो ये तो हो गई क्वेश्चन को सॉल्व करने की बात। अब हम बात करते हैं कैलकुलेशन की। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में दोस्तों आपके पास क्वेश्चन बहुत होते हैं और आपके पास टाइम कम होता है, तो इसके लिए आपको अपनी स्पीड इंक्रीज करनी होगी और आपको अपने कैलकुलेशन को फास्ट करना होगा। इसके लिए आपको टेबल याद होने चाहिए, जो भी स्क्वायर हैं, क्यूब्स हैं, वो सारे आपको याद होने चाहिए। फाइनली दोस्तों अब आपको शॉर्ट ट्रिक्स पर काम करना है, तो शॉर्ट ट्रिक से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को आपको प्रैक्टिस करना है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कंप्लीट video. I hope कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर दोस्तों मेरे द्वारा दिए गए सजेशन आपको अच्छे लगे हों, अगर ये सच में आपके लिए हेल्पफुल हुए हों, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment ज़रूर करें कि आपको वीडियो कैसी लगी।